आण इसे लिए जो इस फ़ली है यह नवद्द्वद्वधाम परिक्मा करनेशगे मिलेगा लेकिन सब्सक्राइब출 ही ब्रजमंडल करक्मा करने का प्रात्व आपक्त हो जाए गा कई व्र प्रता हैं जिर्ण व्रह्णा ही जहां पर पचाय देते ही कभी कृष्ण सखाव को साथ में खेल रहते इतने में ललीता आ गई वले तुम लोग क्या कर रहे हैं वले मल्ला जुद्ध बड़े-बड़े बेक्षियों को होता है तुम लोग तो गुवाला गया चराने वाले तुमको क्या मल्ला जुद्ध पता है सखावन कौन जित्ता उनको नहां हरता है जब स्याम सुंदर सुन उनको कान में पड़ा स्री राधा राई यहां पर आये वास कृष्ण को साथी कापने लग गया कापने लग गया इतने में स्रिदा मधुमंगल के कनिया तो हमारी मेन हो अगर तू हार गया तो हमारी हार हो जाए इतने में राधा राणी तो लढ़ाई की नहीं राधा राणी केवल खुंज से लिकरे के जब उरुने केवल एक तेरसी चितवन से दर्सन किया जिसको स्री प्रवधा नंद सरसुति कहते हैं बंसी करान निपतीत स्खलितम स्खंडम भरष्टन चा पीत बसन बज़ाज सुन केवल राधा राणी जो एक कृपा कटाक से दर्सन करते हैं वहां पर राध कृष्ण का मघर मुक्त गिरी जाती हैं उनका बंसुरी गिरी जाती हैं उनका कभी कपड़ा भी खिसके जाते हैं उनको पता नहीं चलता है केवल राधा राणी की एक कृपा कटाक से से इतने में अब उस्ति के दांड की जोर जोर ताली मुझाना स्विल्कर पिया एट अचा यह में जोर बख्थ वेखे आती है कि इसले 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 इस तान स्री भांडिल वेट है यह स्थान का नाम मोदो द्रुमदी, मोदो मतलवद आनंद, कि यही पर यह अभिर्णा ब्रेज मेंडल यही पर भगवान राम भी बनवास का समय में यही पर आये थे, पहले यहाँ पर सुन्दर एक बटबिख्य था, इसी बटबिख्य को निचे राम लखमन सिता जो बैटे रे गविर्टे और नाम सिती बटबर आप लेते हैं, और पेड़ घुपर में सुन्दर-सुन्दर कोयल, जैसे ब्रिनदावन देवी ने प्रशन करते हैं मैं प्रभु आप क्यों मिठी मिठी मुस्कुरा रहा है यहुल सिते इसलिए मैं मुस्कुरा रहा हूँ यह जो धाम है ना यह साधार ना धाम नहीं है मैं कली जुग में यही परसरी सची नंदन गौल हरी बनकर के जन्म ग्रहन करूँगा और क्योंकि कली जुग में हरी नाम संकिर्तन ये धन्य कली जुग है ये धन्य कली जुग में सारे जीवों को क्रिष्ण रुपी प्रेव के बार में विस्तो ब्रमांदर बाहूँगा इसल और में तुम विश्न प्रिया बन करके आओगी और मैंने 20 साथ उंबर में सन्याशी घ्रहन करूगा और सन्याशी घ्रहन करते हुँगे मैं चला जाओँगा स्री जगर्नात पुरी अग तुम यहीं पर रहोगी और मेरे मुर्ति को पुजा करते हुए दीन रात मेरे बिरहा में तुम रोती रहोगी रोती रहोगे तुम और यह रामा बतार में भी मैं भी एक बाहना बना करेके एक कलंद लगा करेके मैं भी तुमको परित्यार करूँगा और तुम अस्राम पर मैं स्वरोना थू यंदम तुम्हारी बुजह करऊंगा और दीन रात थुम्हारी चिंद्ध ने कह़ए दुगा रहोंगी इसनी कि प्रश्ण हु ने क्यों करोगे की रहए दिगो सिते, का रहु थुछ कि दो दो पहले हैं। एक भीरह से और एक मिलन यह प्रयाओं है। लेकिन एक मिलनने क्या होता ह turned है? वो उपर उपर से मिलन की ही। लेकिन ruimर मिलने से चिंब न फिसलिए उपर उपर मिलने लिग अंदर से रहा मतलब होता है केली विशेस रूप में केली है इसलिए जैसे स्री हमारे जो प्रेम सरवर में प्रेम सरवर जिस समय से राधाराणी कृष्णा की गोड में बैठी हुई थी एक भाउरा ने आये ठूल को फर बैठना चाहते हैं इतने में राधाराणी डर गई कृष्णा मध्धुमंगल को बले उसको भगा करके आओ और मध्धुमंगल ने बोल दिया मैने तो मध्धु सुद्वन को बड़ी दूर में भगा करके आ गया हुँ लेकिन राधाराणी गोद में बैठी हुई थी लेकिन राधाराणी का जो प्रेम बैचित्र था जब उन्हें सुना मध्धु सुदर को भगा करें आगे मध्धु सुदर आई नहीं सकते ही गोड में बैठी हुई राधा राणी लेकिन राधा राणी की प्रेम की जो चमत कारिता उन्हेंने हाँ क्रिष्णा करते-करते वहीं परवयस हो गए कृष्णा आश्चर्ज हो गए जब हैं किते मेरे बैठी हुई राधा राणी का इसे प्रेम बैचीतरता लेकिन जब में नहीं रहता हूं राधा राणी तमाल ब्रिखन को करेंख करें के आलिगर करतीहीं में को देखर करके बात करतीहीं उसी quiz in पुर्ण और रूतम में दूब जाती ये लेकिनी अभी मेरे गोड में बैठ जेसे चंद्रमा हैं, करते जो बिरह को उदारन दिया यह सुर्ज है, जैसे चंद्रमा में, मिलन में, चंद्रमा का किरन जहां पड़ता है, उतना स्थान ही प्रकास करता है, लेकिन सुर्ज का किरन बिरह को साथ मुदारन दिया, करते शुर्ज का किरन जहां पड़ता है, उहा माधूर जता प्रकास होता है लेकिन विरह में विशह से के बात है विरह में उनकी माधूर जता और उनकी अईस्वर जता एक साथ में प्रकास होता है इसलिए भागवत में जितने गोपी गीत भ्रहमर गीत वहां बेनो गीत यह सारे गीत किसी आवस्ता में प्रकासित है यह गोपी गीत का जो पहला स्लोग है, बलजयती ते भीकाम, जन्मना ब्रजा, स्रायत एंदिरा, सास्वदात रहे, दाइत द्रीक्सता, दीक्सतावता, तोई ध्रितात्थव, त्वांग भीची इन्वते, तो यहाँ पर उनकी स्रायत इंदिरा, वो कह रहे हैं, क्रिष्ण की ब्रेज में प्रगट हुआ, यह ब्रेज ज्वव में क्या हो गया, बले लख्मी की क्रिणा भूल बली है, यहाँ पर लख्मी यहाँ पर अईस्वर्जय प्रगासी तो हो रहा है, और मादुर्जय में प्र भी काले नूत में आगे इसलिए वहां पर अईस्वर्ज महदुर्जीय यह दो चीज एक साथ में बिरह में यह दो चीज एक साथ में प्रकाषित होता हैं इसलिए राम चंदर ने कहा है सिते, मैं भी तुम्हें परित्या करते हुए, मैं भी तरे बिरह में, मैं भी रोगा, तु भी मेरे बिरह में तु भी रोगे, हम दोने ही रोते रहेंगे, यहाँ पर हमारे भत्ति वेदा से नरहें गोष्वाई महाराच यहाँ पर इतने भावा मिष्टो हो जाते थे, बड़े सुन्दर राम लिला बखा करते थे, जिस नमें लब कुस्त, माता सिता की जो बदनामी हुई, यह बदनामी को दूर करने के लिए लब कुस्त हुआ आए राम और सिता के करुण, उनकी करुण दिला को उनने भरना करते हुए, संपोर्न उनने अजुद्धा भासियों को रूला दिया, रूला करके जब उनने राज सभा में आये, उनने देखा माता सिता की एक मुर्थी है, लेकिन माता सिता की मुर्थी यहाँ पर, लेकिन अभी कि उन्हें कियों कि करता है अपैने के लिए लेकिन एक आशे चीज हमें ने देखा वल्य क्या देक वलट तेरी जैसे एक मूर्पी हमने देखा! आर नालbane को लिए देखा जो की पुजा करते हुए देखा आ गहा कॉल जो मीया सिता ने Ichi को सरबन कर दों घाती है भजाती राजा न अब ने मेंको परित्याग किया हुपरो किया नेहीं रजा ने तों कर दो घात राजआ ने राहन सिता को । परित्याग नहीं किया, इसलिए सित्ता इसको सुन करके आखों से आसुन की जहरी वेले लगी जाती है, इसलिए महराज यहां पर आखर करके पूरा उसी लिल्ला में आविश्ट हो जाते थे, इसलिए यह दिब्ब स्थली, यह स्थली है, और आप लोगों ने स्रबन किया, प मैंने जब भगवान के आराधना कीती, भगवान स्वयम गौर हरी रूप में उनको दर्सन दिया था, जब यहीं पर भजन कर रहे थे, श्री जन्न मुनी, जब भगिरत ने अपना पुर्बर्जों को उधार करने के लिए आप लोगों स्रबन कर रहे थे, सगर महराज की जो अपना नादी बहूत कोशिस किया गंगा को अवतिर न करने के लिए गंगा संतुष्ट नहीं हुई, लेकिन भगिरत ने किया कि जुबा भैस अभी साधी बादी नहीं किये, उनने जुबा बस्ता में जाकर के उनने गंगा जी को आराधना की, आराधना की तो गंगा प्रस करने के लिए, रिटार लाइप में, लेकिन इस्री भागिरत ने उनने देखा मेरे पुर्वज लोग दुखा कष्टा भोग कर रहे हैं, और उमें राज सिल्हासने में बैठी करें विशर भोग करना या नहीं, जब तक मैंने पुर्वज को उधार नहीं कर तक मैंने विश करते प्राग्यम, जो बुद्माल बेक्ति हो एंगे, बच्पल से भक्ति करनी चाहिए, तब इतमारी सारी एनार्जी भजन में लगेगा, और रिटार लाइप में, जब सारे रिटार की होते ही, जब देखते हैं, और कोई काम नहीं कर सकता, आट आर गड़ा बड़ा जब साधारना काम से रिटार हो गए, पर भक्ति में कैसे भजने करोगी, इसलिए भक्ति बच्पन से करनी चाहिए, इसलिए गंदा को संतुष्ट कर दी, गंदा बले में तो आ सकता हूँ, लेकिन मेरे दो समस्या है, पहला समस्या है, मेरे बेग अतन्त प्रकर है, अगर मे कोई धारन नहीं करेगा, तो पाताल चली जाओंगी, दूसरी समस्या है, बड़े-बड़े पापी लोग भी आकर गंदा में आएंगे, ये पाप से हम मुक्त कैसे होँगी, फेर उनने संकर जी को आरा धना की, संकर जी प्रसन्न होगे, बले क्यों, बले ये गंदा कौन है, ठाकर जी की चर्णा मृत है, और जैसे एक संकर जी दान, दूसरे समस्या है, पापी लोग नाएंगे, बले बड़े-बड़े साधु लोग भी आएंगे, बैसन्न लोग भी आएंगे, ओभी सनान करेंगे, इसलिए भगवग दिधा भागवता तिप्त भूता स्वयम बंत तिर्थानी सांतो स्तेन गदा बितम, बैसनव को अंदर में इतने सकती है, बैसनव का जरूत नहीं गंगा नाहनेगा, लेकिन गंगा में जो पाप है, लेकिन जब इनको चर्नस पर सो हो जाता है गंगा का सारी पाप को, ये बैसनव लोग धारन कर लेते ही, ये अंगु सरी संकर जी, ये देव देव महादे, संकर जी बले कोई बात नहीं, जितना ताकत सारे ताकत लगा करके तुम आ जाओ, संकर जी त्रिसुल लेकर के पूरा इससे खड़िम हो गए, बले पूरी ताकत लगा दो, और गंगा कलकलनाद करते हुए, सारे प्रभाव को, सारे तेजि को लेकर के आई। और संकर जी की जटा में आई तो संकर की जटा को उनने इतने ठेलाया, वहीं पर ही गंगादुए समा गई। बहलए संकर जी की वले बावा की इसलिए उन्हें नहें गंगा देव को दारने किया, clicking बहल है जटamento गंगा ते घंगा तो आई कि पळले जो वेया चेहने तो थोड़ी देने का चीज पर नहीं मा ही में इतने करक्त करें लाया हूं दो और संकर जी तो धे दिए पर उसी गंगा को आगे आगे भगरत जा रहें संग व네 जाते बाजाते जब गंगा यहां पर आई यह नवदिक धाने महापरुगा धाने महाप्रुगा धाने इसलिए गंगा देविक पता इसलिए गंगा किसी तर से छोड़ाना नहीं चाहते रहे थी। अप्सकेसे टेडीमेठी होकर माहपरुगा धानुछ lotta ना यहाही पर गंगा देवी आई वहां पर जन्नमनी तपस्या कर रहे थे इतने बंगा बहते हुए उनका जो आसन सुनका जो कमेंडलों का जो फात्रा है थी था वह बहते हुंे जा रहा हुआ। इखागा गंगा बड़े भाग्या से प्रव्द जर्णा मिर्त मिलता है। तो उन्हें ने अपना जानों को फार दिया तो उधर से गंगा आई। इसलिए इनका नाम पढ़ेगा जानना वी। फिर उसी गंदा को उनने जहा पर आप लोग वह जाते हुआ और गंगा सागर, अन्हें पर जाकर उनने कन भी गंदा की इतने पवीत्र था, कितने साजार सालों पहिले उनका परिवार जल करके राज बने गये तो, आपर कुछ पर की या ज़ी तो नहीं ता. लेकिन जब गंगा थोड़ी से उनको उपर बहते हुए गई설 इनकी सारी पुर्बज पोनी उदार कर लिया इसलिए कहते सारे तिरत बार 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 गंगासागर बार लोग गुरुषण लोग के अनुवर्थम यहां प्रणाम करें ओर यह आरे परिक्मा का अंतीम की पढ़ा हुए। इसलिए गुरुदेव कहने हैं अगली बाद सब कर्सक्राइब की जर्णा होगा है। इसलिए गुरु तो और एक बात कहते थे, जब धर में जाओना ये बोड़ना नहीं, हमको रोहने का ठीक से नहीं मिला, खाने का ठीक से नहीं मिला, और बड़ा पर इसलिए बोड़ना इतने बढ़िया, प्रसाद विंदिवासियों के लिए बढ़िया ही मिल रहा है, तिन ति गुरु जी को साथ में परिक्मा करते थे ना, आप लोग जी से आटाजवासियों में रहते हैं, हम लोग तो बाहर सोते थे, हाँ बांडा में हम लोग सोते थे, हम बांडा में और जो ब्रजमान लोग परिक्मा करते थे ना, जो जो लोग परिक्मा करने नों पता होगा, ब परिकमा करने और नंगे प्यार में आ जाते हैं गुरुदेव रहर के समय नहीं गुरुदेव स्वयम पेदले में चलते थे स्वयम एक बार किया हुआ नर्सिंगी पली से विरिंबा हमारे मंदिर तक समसे लंबा रास्ता है जब बस आया गुरुदेव देखा क्या शैत्र पर सन्यासी ब्रहम चारी गुरुदेव अपना यह डंडा है ना यह डंडा का काम करता था गुरुदेव बस को रुखवा दिया और डंडा लेकर गुठा और ऐसे इसे मारे और बस को उपर से सबके सब चलाग लगा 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 करते थे इसलिए गुरुदेव एक बात कहते थे देखो जब आप पईदले में चलते होना कष्ट होता है कि विटले को समसारे के लिए कितना कष्ट करते हैं। गुरुदेव कहते थे जब महाप्रव के लिए तुढ़ा कक्ष्ट करो गुख वरिए सब चीज को देख रहे हैं। जब तुम्हार疫क दुखे अउनका घृतर द्रभी नगना कदभ चाया जब महाप्रव के सब गर महाराज बोल रहे हैं, जैसे नवद्धी उधार में आए, आप लोग को सब के सब शरी ब्रजमंडल परिक्मा के रिए तरी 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 महाराजी, वहां पर उता बढ़िया चटा से प्रसाद, इसलिए ब्रजमंडल परिक्मा भी सब के सब आना, जिर्थ हमारे भत्ति प्रग्य ब्रजमंडल परिक्मा भी आपको एनारजी भत्ति में चावी, हरीकथा सुन करे के आपकी मैं ब्रजमंडल परिक्मा फिर चार्ज करेंगे, फिर तो तहां तक चार्ज करते हैं, क्योंकि बैष्णाव संग के बागर भजन करना बड़ा कठीर हैं, इसलिए आप लोग हर साल बढ़ते रहिएगा, जैसे मत्सा बतारे, मात्रमारत गेत मत्सा बतार जैसे, धिर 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 सबके सब बढ़ते जा रहे ही, इसलिए यहां प्रणाम करो, चर्ण धुल लगाना और प्राथना करना हर साल जैसे महापुर का धाम में आ सकते हैं, बांशाकर लोटर भेस्टर क कृपासिंत दाइवत्य प्रतितार्नांग पावरे भो बैस्नवे भो नमू नमू